नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपको इस नए पाठ से अवगत कराऊंगा, तो आज हमारा जो आज पाठ होने वाला है वह रहेगा विचित्रः साक्षी। ध्यान रखिएगा, विचित्र साक्षी। आज किस चीज का साक्ष्य मिलने वाला है इस पाठ से, पूरा इस सारांश से, इस शीर्षक से हमें समझ जाना चाहिए, ठीक है ना। इसमें किसी ना किसी एविडेंस की बात हो रही है, किसी ना किसी सबूत की बात हो रही है, साक्ष्य की बात हो रही है, ठीक। तो आज हम इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी परीक्षाएं कैसी चल रही हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताएं, क्योंकि परीक्षा के लिए बहुत ही सुंदर तरीके से Magnet Brains के द्वारा आपको कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार करवाए गए। वे नोट्स आपकी परीक्षा के लिए, आपके परीक्षा परिणाम के लिए बहुत ही अच्छे कारगर होंगे, उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने के लिए। तो ध्यान रखिएगा, जल्दी से जल्दी संपर्क करिएगा। संपर्क कैसे करेंगे, जिस वीडियो से आप मुझे देख रहे हैं उसी के नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं। चलिए अब चलते हैं हम लोग क्लास पर। आज रहेगी हमारी क्लास कक्षा दसवीं संस्कृत Shemushi द्वितीय भाग vichitra sakshi और अनुवाद भाग एक। ठीक, यहां पर एक न्यायाधीश की एक यहां पर जिसको किसी एक ऐसे अपराध में लिया गया है जो उसने किया ही नहीं है, तो उसका साक्ष्य मिलने पर उसके उसका निर्णय किया जाता है, वो कैसा है वो पूरा सारांश आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। लेकिन मैं शॉर्टकट में आपको उस कहानी पर चर्चा, आपका पर्दा डालता हूं, आपकी उस पर थोड़ा सा नजर डालने की कोशिश कर रहा हूं। तो आप देखिएगा, एक हमारे बंकिम चंद्र चटर्जी हैं जो बांग्ला से हैं, बांग्ला प्रदेश के हैं, बहुत ही अच्छे हैं और इनके द्वारा एक ऐसी न्याय व्यवस्था को रखा गया है। उन्होंने जो अपराधी था उसको दंड मिले कि जो अपराधी नहीं है उसको दंड मिले, इसको उन्होंने अपनी बुद्धि और बल का प्रयोग करते हुए निर्णय को सुनाने की कोशिश की और उसमें वो सफल भी हुए। तो आज हम पाठ पर देखते हैं, लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िएगा। मैंने आपको एक बात कह ली थी कि अगर आप पाठ का एनसीईआरटी सॉल्यूशन करते हैं, मतलब अभ्यास कार्य को करते हैं, तो आपको सबसे पहले कहानी को बहुत अच्छे से सुन लेना चाहिए। अगर आपकी कहानी बहुत अच्छे से आप सुन रहे हैं तो ये मान के चलिए कि आप कहीं पर भी चूक नहीं सकते। लिखा हुआ है, प्रस्तुत पाठ श्री ओम प्रकाश ठाकुर द्वारा रचित, ठीक है ना। ये प्रस्तुत पाठ हमारा जो है विचित्र साक्षी नाम का जो हमारा पाठ है, यह इसके लेखक हैं ओम प्रकाश ठाकुर द्वारा रचित कथा का संपादित अंश है, ठीक है ना। ये ओम प्रकाश के द्वारा रचित एक संपादित कथा है, उसी का एक छोटा सा अंश है, भाग है। यह कथा प्रसिद्ध साहित्य साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा न्यायाधीश रूप में दिए गए फैसले पर आधारित है।
ध्यान रखिएगा, बंकिम चंद्र चटर्जी है जो न्यायाधीश के पद पर हैं, उनके द्वारा एक फैसले पर आधारित यह पूरी कहानी है। लिखा हुआ है सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते, अर्थात सत्य की हमेशा ही जीत होती है। सत्य की हमेशा क्या होती है? जीत होती है। परंतु परंतु सत्य की विजय के लिए भी प्रमाण की आवश्यकता होती है। परंतु सत्य की विजय भी करवानी है तो प्रमाण की आवश्यकता होती है। निश्चित है कि देखिए, कोर्ट कचहरी में जाने से, न्यायालय में जाने से आप जाते हैं, कोर्ट में जाते हैं तो वहां पर आपसे एविडेंस मांगा जाता है, सबूत मांगा जाता है, तो उसके लिए भी प्रमाण, एविडेंस का मतलब प्रमाण या सबूत आवश्यकता होती है। सत्य की जीत निष्पक्ष और उचित न्याय प्रमाण के बिना नहीं हो सकता। ठीक है ना, सत्य की जीत कभी नहीं हो सकती है अगर आपके पास उचित प्रमाण और आपके सबूत नहीं है तो। अतएव विचित्र साक्षी नामक प्रस्तुत पाठ में प्रस्तुत पाठ में चोरी के अभियोग में साक्ष्य के अभाव में, चोरी के अभियोग में मतलब चोरी का इल्जाम लगने के कारण साक्ष्य के अभाव में मतलब कोई सबूत नहीं था, सबूत की कमी थी, अभाव में न्यायाधीश निर्णय नहीं कर सकता। अब यहां जो न्यायाधीश था वो निर्णय करने में क्या था? अक्षम था, सक्षम नहीं था। परंतु न्यायाधीश बंकिम चंद्र चटर्जी महोदय प्रमाण प्रमाण के अभाव में अपनी बुद्धि की चतुरता से, अब यहां पर उन्होंने सोचा कि प्रमाण मिल नहीं रहा है तो क्या किया जाए, तो उन्होंने अपनी बुद्धि की चतुरता से साक्ष्य उपस्थित करने में सफल प्राप्त सफल होते हैं। मतलब वह अपनी बुद्धि और बल के विवेक से विवेक के कारण एक सबूत ढूंढते हैं, सबूत क्या करते हैं, खड़ा करते हैं और उससे वह उसका निर्णय सुनाते हैं, जिससे उन्हें सही जो अपराधी होता है वो पकड़ में आ जाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। फिर लिखा हुआ है कोई निर्धन कोई निर्धन जन कोई निर्धन जन बहुत परिश्रम से धन अर्जित कर अपने पुत्र को किसी महाविद्यालय में प्रवेश दिलवाता है। छात्रावास में रहने वाले छात्रावास में रहने वाले अपने पुत्र की बीमारी सुनकर पुत्र को देखने के लिए जाता है। देखिए यहां पर उन्होंने कहा कोई एक निर्धन व्यक्ति था और निर्धन व्यक्ति बहुत ही परिश्रम से धन अर्जित करता था, धन कमाता था, ठीक, कमा करके अपने पुत्र को एक महाविद्यालय में उसने एडमिशन कराया, प्रवेश दिलवाता है छात्रावास में रहने के लिए, मतलब उसको एक रेसिडेंशियल आवास में रखते हैं और अपने पुत्र की बीमारी को सुन करके उसको पता चलता है कि मेरा पुत्र बीमार है तो उसको देखने के लिए जाता है, लेकिन रात्रि में किसी गृहस्थ के घर पर आश्रय ले लेता है। क्यों? क्योंकि निश्चित है कि वो जब निर्धन है, गरीब है, तो हो सकता है कि गाड़ी आड़ी से ना आया हो, ऐसे ही आया हो, तो थक जाता है, तो बीच में जो जगह मिलती है वहां रुक जाता है। तो उसने किसी गृहस्थ के घर में आश्रय ले लिया। उसी रात कोई चोर उसी रात कोई चोर भी उसी घर में प्रवेश कर रखी हुई एक पेटी लेकर के भागता है। मतलब जो जिसके यहाँ पर ये रुकता है वहां वहीं पर उसी घर में किसी कोई चोर आकर के उसकी चोरी कर लेता है।
चोर के पद ध्वनि से जागे हुए, मतलब चोर के द्वारा जो पैर बनते हैं ना, पैर चलते हैं ऐसे ऐसे, तो पद ध्वनि कहलाती है। पैरों की आवाज को देख करके, सुन करके जागे हुए अतिथि ने, जो जो एक अतिथि लेटा हुआ था, जो वो निर्धन आया हुआ था, वो चोर चोर चिल्लाया। वह चोर चोर चिल्लाने लगा और ऊंचे स्वर से जागे हुए ग्रामवासी भी आ गए और उस अतिथि को ही चोर मान करके पीटने लगे, पीटने लगे। यद्यपि असली चोर सिपाही चौकीदार ही था, जो उनका चौकीदार था, सिपाही था, वही चो, चोर था, परंतु उस समय उस सिपाही ने अतिथि को ही जेल में डाल दिया। जो जो सिपाही चौकीदार था उसने ही क्या कर दिया, उस अतिथि को क्या कर दिया, फंसा दिया और उसको चोर समझ करके जेल में डाल दिया। न्यायालय में न्यायाधीश लिखा हुआ है ना, न्यायालय में न्यायाधीश बंकिम चंद्र ने पूरा विवरण सुना। अब जैसे ही कोर्ट में पहुंचा तो बंकिम चंद्र चटर्जी चटर्जी थे जो एक न्यायाधीश के पद पर थे, तो उन्होंने पूरे विवरण को सुना, पूरी कहानी को सुना और सत्य जानते हुए भी साक्ष्य के अभाव में, सत्य जानते हुए वो तो समझ गए थे लेकिन साक्ष्य का अभाव था, मतलब कोई एविडेंस नहीं था, कोई प्रमाण नहीं था, तो वह निर्णय न ले सके। अतः उन्होंने अपनी बुद्धि चातुर्य बल से, अपनी बुद्धि और चतुरता के बल पर बल से एक जीवित साक्ष्य उपस्थित किया, एक जीवित साक्ष्य उपस्थित किया और शव सौ रूप में छिपे साक्ष्य ने सब कुछ सत्य उद्घाटित कर दिया। ठीक है ना। और जो सिपाही था उसी ने क्या कर दिया, सब कुछ सत्य उद्घाटित कर दिया। दोषी सिपाही को कारावास हुआ और अतिथि ससम्मान मुक्त हुआ। अतः कहा जाता है कि बुद्धि बल से असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि बुद्धि के बल से कोई भी कार्य असंभव नहीं होता है, हम सब कुछ कर सकते हैं। हमारे अंदर एक क्या है, एक ऐसी मान मानसिकता है कि ये बहुत कठिन काम है। अगर आपके पास बुद्धि और बल है, चतुरता है, तो आप किसी भी कठिन से कठिन, बड़े से बड़े काम को सरलता से कर सकते हैं। चलिए मैं बात कर रहा हूं आगे। ये हमारा अभी पाठ का परिचय था, आपने पाठ का परिचय जाना। पाठ के परिचय के बाद अब चलेंगे हम पाठ के सार पर। पाठ का सार पहले संस्कृत में रहेगा, फिर इसके बाद उसको हम अनुवाद करेंगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि अयम पाठा, मतलब यह पाठ, ओम प्रकाश ठक ठक्कर विरचितायाः कथायाः संपादितः अंशः अस्ति। ठीक है ना। यह पाठ ओम प्रकाश ठाकुर के द्वारा विरचित रचित कथायाः माने कथा का, कथा का संपादित माने संपादन, संपादित अंश है, मतलब एक छोटा सा अंश है। इयम कथा बंग साहित्यकार, यह कथा बंग माने बंगाल, साहित्यकार माने साहित्यकार, बंगाल के साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश रूपेण प्रदत्त निर्णयों पर आधारिता अस्ति। मतलब बंगाल प्रदेश के एक साहित्यकार है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश के रूप में, कौन थे न्यायाधीश के रूप में? बंकिम चंद्र चटर्जी। बंकिम चंद्र चटर्जी न्यायाधीश के रूप में हैं और उसी रूप से प्रदत्त निर्णय, उन्हीं के द्वारा दिए गए निर्णय के ऊपर यह पाठ क्या है? आधारित अस्ति, आधारित है। न्याय करता रहा, न्यायकर्ता सत्य असत्य निर्णयार्थम यदा कदा तादृशी नाम युक्ति नाम प्रयोगम कर्तुम। और न्यायकर्ता मतलब जो न्यायाधीश होते हैं, जो न्याय करने वाले होते हैं, वह सत्य और असत्य का निर्णय करने के लिए कि क्या सही है क्या गलत है, इसका निर्णय करने के लिए यदा कदा माने जब जब कभी, ठीक है ना, कभी कभी वो क्या करने लगते हैं, तादृशानाम युक्ति नाम, इस प्रकार की युक्तियों का प्रयोगम कुर्वन्ति माने प्रयोग करते हैं। किस प्रकार की? जैसे इसमें उक्ति उन्होंने बतलाई है। या भी प्रमाणम बिनापि न्याय स्यात्, और बिना किसी प्रमाण के द्वारा भी न्याय हो सकता है। अस्याम कथाम्यापि कथाम कथायाम अपि न्यायाधीशेन तथैव मार, मार्गः आचरितः, और इस कथा में भी न्यायाधीश से के द्वारा वैसा ही मार्ग अपनाया गया है। ठीक, मतलब उन्हें उन्होंने अपनी बुद्धि और बल का प्रयोग किया है, उन्होंने साक्ष्य को देखने की कोशिश नहीं की। ध्यान रखें यहां पर ओम प्रकाश ठक्कर विरचिताया में जो षष्ठी विभक्ति का क्या लगा हुआ है, षष्ठी विभक्ति का लगा हुआ है एक वचन। कथाया में भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है। संपादिता में प्रथमा का एक वचन, अंशः में प्रथमा का एक वचन, अस्ति अस्तः संति, तो लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, अस धातु है। वंग साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा, ये तो हो गया आपका न्यायाधीश रूपेण तृतीय विभक्ति का एक वचन, जैसे रामेण वैसे ही रूपेण। प्रदत्त निर्णय उपरि, तो निर्णय प्लस उपरि बराबर निर्णय उपरि, निर्णय प्लस उपरि, इसका आ हो जाएगा और इसका उ हो जाएगा। ठीक, आ और उ मिलकर के ओ बनाएगा। ये कहां बनेगा ओ? ये गुण संधि में बनेगा। किसमें बनेगा? गुण संधि में बनेगा। और गुण संधि का सूत्र होता है आद गुणा, तो ओ की मात्रा यहाँ पर लग जाएगी, तो यहां बनेगा हमारा क्या? निर्णयो परि। क्या बनेगा? निर्णयो परि, मतलब इसमें गुण संधि हमारी हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, इसमें गुण संधि हो जाएगी। फिर इसके बाद प्रदत्त निर्णय उपरि आधारित अस्ति, आधारित है, न्याय करता रहा तो करता रहा, यहां बहुवचनांत न्यायकर्ता, सभी न्यायकर्ता सत्य असत्य, सत्य प्लस असत्य बराबर सत्य असत्य, सत्य प्लस असत्य, सत्य प्लस असत्य बराबर सत्य असत्य, आ प्लस आ दोनों मिलकर के हो जाएंगे बड़ा आ, दोनों बड़ा आ हो जाएंगे। फिर यहां बन जाएगा आपका सत्या सत्या सत्य, सत्यासत्य हो गया, ठीक। और निर्णयार्थम, निर्णय प्लस अर्थम बराबर निर्णयार्थम, तो यहाँ दोनों जगह आपकी दीर्घ संधि, यहाँ भी दीर्घ संधि और यहाँ भी दीर्घ संधि। यदा कदा बोले जब कब, तादृशी नाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, युक्ति नाम में भी षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लगा है। प्रयोगम कुर्वन्ति, करोति कुर्तः कुर्वन्ति, तो ये बहुवचनांत रूप लगा है। या भी में आपका लगा हुआ है तृतीय विभक्ति का बहुवचन रूप। या भी प्रमाणम बिनापि, बिना प्लस अपि, बिना भी, प्रमाणम में द्वितीय विभक्ति बिना के योग में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है। प्रमाण को भी न्याय स्यात् माने न्याय हो जाता है। अस्याम में आपका अस्याम द्वितीय विभक्ति कथया वो सप्तमी विभक्ति और कथायाम में भी षष्ठी सप्तमी विभक्ति। न्यायाधीशेन में तृतीया का एक वचन, तथैव तथा प्लस एव तथैव, तथा प्लस एव बराबर तथैव, बड़ा आ और प्लस ए दोनों मिलेंगे आई बन जाएगा। आई बनेगा कि नहीं बनेगा? तो यहां पर आपका हो जाएगा क्या? वृद्धि संधि, और वृद्धि संधि हो जाएगी तो वृद्धि संधि का आपका रूप क्या होगा? वृद्धि संधि का आपका क्या रूप हो जाएगा? ध्यान रखिएगा, वृद्धि संधि में दो मात्रा लग जाएंगी, तथा, तथा में से बड़ा आ निकल गया है तो आधा था बचेगा और आई बीच में आ जाएगा और एव में से आपका वा बचेगा, तो आई की मात्रा इस पर दो लग जाएंगी, यहां से आपका आई चला जाएगा और वा बचेगा तो वा को आप इसमें जोड़ देना, ये पूरा हो जाएगा तथैव। और ये तथैव बनेगा तो वृद्धि संधि मार्गा में प्रथमा का एक वचन, आचारिता में आचरिता माने प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है। ठीक, चलें आगे, समझ में आ गया बेटा। आगे देखेंगे अनुवाद। अनुवाद को देखिएगा, अनुवाद में क्या कहा गया है, हिंदी में है। देखिए, प्रस्तुत पाठ श्री ओम प्रकाश ठाकुर द्वारा रचित कथा का संपादित अंश है। यह कथा बांग्ला के प्रसिद्ध साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा न्यायाधीश रूप में दिए गए फैसले पर आधारित है। सत्य असत्य के निर्णय हेतु न्यायाधीश कभी-कभी कभी-कभी ऐसी युक्तियों का प्रयोग करते हैं जिससे साक्ष्य के अभाव में भी न्याय हो सके। इस कथा में भी विद्वान न्यायाधीश ने ऐसी ही युक्ति का प्रयोग कर न्याय करने में सफलता पाई है। समझ में आया? ये पाठ का हमारा सार है, पाठ का सार था और पाठ के सार को हम लोगों ने देखा है। इसके बाद अब चलेंगे हम लोग पाठ पर। पाठ हमारा क्या है, आप अपनी पुस्तक जरूर सामने रखिएगा, ठीक, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करते जाना है। लेकिन एक बात ध्यान रख लेना कि मैंने आपसे एक बात कही थी कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर तरीके से नोट्स तैयार करवाए गए हैं। परीक्षा में श्रेष्ठ और उत्तम अंक लाने के लिए वह नोट्स आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। तो आप लोग जल्दी से जल्दी संपर्क कर लें। संपर्क करने के लिए मैं बता चुका हूं कि नीचे लिंक में जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। बिल्कुल भी देर नहीं करना, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि वो जितना जरूरी ये है उतने ही जरूरी आपके पास नोट है। जब यही कंटेंट आपके पास नोट्स के माध्यम से हो जाएगा तो पढ़ने में आपको दुगना मजा आएगा। एक बार लो फिर मुझे बताना, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। यहां पर पहला ही पैराग्राफ हमारा दिया हुआ है, यहां से हमारी कहानी शुरू होगी, ठीक, कथा शुरू हो जाएगी जो हमारी कहानी कथा इसमें दी हुई है। देखें, कश्चन निर्धनो जना भूरि परिश्रम किंचित वित्तम उपाजा उप, उपार्जितवान तेन वित्तेन स्वपुत्रम एकस्मिन् महाविद्यालये प्रवेशं दापयितुं सफलो जातः। तत्तनयः तत्रैव छात्रावासे निवसन् अध्ययने संलग्नः शंभूत। एकदा स पिता तनुजस्य रुग्णताम् आकर्ण्य व्याकुलः जातः, पुत्रं द्रष्टुं च प्रस्थितः। परमार्थ परमार्थ कार्येण पीड़-, पीडितः सः वशयानं विहाय पदातिरेव प्रचलत। ठीक है, ये पहले आपको भी पाठ को पहले पढ़ना होता है, फिर इसके बाद उस पर कमेंट करना है, उस पर बातचीत करनी है, उस पर कौन सी विभक्ति है, क्या इसका अर्थ होगा, ठीक है ना। ध्यान से देखें, कश्चन माने कोई, निर्धना माने निर्धन, जना माने व्यक्ति, ठीक है ना। कोई व्यक्ति जो निर्धन है वह निर्धन होने की वह भूरी परिश्रम माने भूरी माने बहुत परिश्रम, परिश्रम माने करके, किंचित माने कुछ, वित्तम माने धन, उपार्जित वान माने एकत्रित करता है, कुछ धन एकत्रित करता है और बहुत मेहनत, भूरी भूरी मतलब बहुत बहुत परिश्रम करने के बाद कुछ वित्तम माने धन को उपार्जित वान माने एकत्रित करता है या इकट्ठा करता है। तेन उसके द्वारा, वित्तन उस धन के द्वारा, उस वित्त तेन वित्तन उस धन के द्वारा, स्वपुत्र माने अपने पुत्र को, एकस्मिन माने एक महाविद्यालय माने एक विद्यालय में, प्रवेशम माने प्रवेश, दापयितुम माने दिलाता है, सफल जाता, ठीक है ना, और प्रवेश दिलाने में सफल हो जाता है। तत्तनयः और अपने पुत्र को तत्रैव छात्रावासी, और अपने पुत्र को उसी उस वहीं पर वहीं पर उसी के छात्रावास में निवसन माने रहने में, रहने रहकर अध्ययन माने अध्ययन करने में संलग्न संभवूत, और वहीं पर छात्रावास में रख देता है। एकदा एक दिन वह पिता तनुजस्य, एक दिन वह पिता तनुजस्य माने अपने पुत्र के रुग्णताम आकर्ण्य मतलब उसके रोगी होने का की बात को सुनता है, व्याकुल आ जाता, और जैसे उसने देखा कि बीमारी बीमार हो गया है पुत्र, तो वह व्याकुल हो जाता है। पुत्रम द्रष्टुम पुत्र को देखने के और पुत्र को देखने के लिए प्रायस्थिता माने प्रस्थान करता है, चलता है। परमार्थ कार्येण पीड़ितः सह वसयानम विहाय पदातिरेव प्राचलत, अर्थात वो परमार्थ कार्य के द्वारा, अर्थात उसके पास पैसा ना होने के कारण क्या कर देता है, कार्य के द्वारा पीड़ित पीड़ित होने के कारण वह वसयानम माने बस के बस को बिहाय माने छोड़ करके पदातिरेव माने पैदल ही प्राचलत माने चलने लगता है, पैदल ही चलने लगता है, क्योंकि धन की कमी थी, किसी प्रकार से बच्चे को दिखाने के लिए अब जाना था, जो पैसा था तो कम से कम बच्चे को दिखाने के लिए हो जाएगा, ऐसा मन में विचार रखा होगा उसने। ठीक, चलिए यहां पर देखें, कहा धन चन कश्चन, कहा प्लस चन बराबर कश्चन, तो यहाँ विसर्ग संधि है, विसर्ग के स्थान पर शाह हो जाएगा, तो यहाँ बन जाएगा आपका कश्चन। ध्यान रखिएगा कश्चन बन गया ना। फिर यहाँ निर्धन दिया हुआ है, निर्धन निह प्लस धन, निह प्लस यहाँ वैसे धनो लिखा है तो विसर्ग हो गया, पीछे जा है ना, तो निर्धना है लेकिन निर्धनो लिखे आप, तो विसर्ग के स्थान पर रा हो जाएगा, विसर्ग संधि, तो निर्धनो बन जाएगा। यहाँ विसर्ग संधि। जनः में प्रथमा विभक्ति, जनः जनौ जनाः ऐसे रूप बनेगा, तो प्रथमा विभक्ति एक वचन। भूरी का मतलब होता है बहुत, परिश्रम में परिउपसर्ग है, श्रम धातु है, ल्यप प्रत्यय, तो परिश्रम माने परिश्रम करके, किंचित माने कुछ, किस कुछ, वित्तम माने धन को, वित्तम में वित्तम माने धन, उपार्जितवान, उपार्जितवान में यहाँ तबत प्रत्यय लगा हुआ है, कितवतु प्रत्यय होता ना, तो तबत प्रत्यय लगा हुआ है, तो बत को वान हो जाता है यहाँ पर और बन जाता है उपार्जितवान। तेन सहतम तेन, तो तृतीय विभक्ति सहतम तेन तस्मै तस्मा तस्य तस्मिन, आपने रूप देखे होंगे सह तम तेन, ऐसे रूप चलेंगे, सहतम तेन तस्मै तस्मा तस्य तस्मिन, ठीक है ना। तो यहां पर तृतीय विभक्ति। वित्तेन में भी आपका तृतीय विभक्ति लगी हुई है, वित्तेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। स्वपुत्रम माने अपने पुत्र को, ठीक है ना, स्वपुत्रम माने अपने पुत्र को, द्वितीय विभक्ति। एकस्मिन माने एक, किसी एक विद्यालय में, एकस्मिन का मतलब किसी एक विद्यालय में, महाविद्यालय, सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, मतलब महाविद्यालय में, किसी एक महाविद्यालय में, तो सप्तमी विभक्ति लगेगी, जैसे रामा रामय रामे वैसे विद्यालय। प्रवेशम माने प्रवेश, दापयितुम माने दिलाने के लिए, तो दापयितुम दा धातु है यहाँ पर, और यहाँ पर तुमन प्रत्यय लगा हुआ है, दापयितुम। सफला माने सफल, यहाँ विसर्ग संधि है, प्रथमा का एक वचन है, जाता सफल हो जाता है। तत्तन्या और अपने पुत्र को, और तत् और उस पुत्र को, तन्या में प्रथमा का एक वचन, तत्रैव तत्र प्लस एव, तो यहाँ वृद्धि संधि हो जाएगी, तत्र प्लस एव, तो यहाँ आ और यहाँ ए दोनों मिलेंगे, आई बन जाएगा, बन जाएगा, तो यहां पर आपका हो जाएगा तत्रैव, क्या बन जाएगा तत्रैव, तो यहां वृद्धि संधि हो जाएगी, ठीक। छात्रावासी में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है, छात्रावासी में क्या लगा है, सप्तमी विभक्ति का एक वचन, जैसे छात्रावास में, मैं का अर्थ निकलेगा तो सप्तमी का चिन्ह होता है मैं या पर। फिर निवसन, तो निवसत निवसताम निवसन, तो ये आपका कहाँ का रहने लगा, ठीक, तो ये निवसन बना हुआ है, वस धातु है, नि उपसर्ग है। अध्ययने में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, अध्ययन में संलग्न माने संलग्न हो जाता है, पढ़ने लगता है। संभूत संभूत एकदा माने एक दिन, एक दिन सह माने वह है।
पिता, वह पिता तनुजश माने अपने पुत्र के, अपने पुत्र की रुग्णताम माने अपने खबर सुनता है, मतलब अपने पुत्र की रोगी होने की आकर्ण माने सुनता है, रुग्णताम होने की मतलब रोगी होने की बात को सुनता है और सुनकर के व्याकुला जाता और व्याकुल हो जाता है, व्याकुला जाता पुत्रम दृश्य और पुत्र को दृष्टुम माने देखने के लिए और पुत्र को देखने के लिए प्रास्थिता, प्रा उपसर्ग पूर्वक स्था धातु से प्रास्थिता बनेगा और प्रस्थान करता है। परमर्थ कारेण, तो कारेण में तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, ठीक। पीड़िता में प्रथमा का एक वचन, सह माने वह और बस यान माने बस के यान, बस यान को, बस को, तो द्वितीय विभक्ति। विहाय में भी उपसर्ग है, हिरी धातु लगी हुई है और ल्य प्रत्यय है, तो विहाय माने छोड़ करके, पदाति रेव, पदाति ही प्लस एव बराबर पदाति रेव, तो यहाँ विसर्ग संधि। प्राचलत, ठीक, तो प्रा उपसर्ग पूर्वक चल धातु से प्राचलत बना हुआ है, प्राचलत, ठीक है ना। इसका आप देखें शब्दार्थों को देखिएगा, शब्दार्थ भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जब तक शब्दार्थ नहीं बलते हैं तब तक हम अर्थ को कैसे निकालेंगे। देखें कश्चन माने कोई, कश्चन का मतलब कोई और भूरी का मतलब होता है अत्यधिक परिश्रम या बहुत मेहनत करना। परिश्रम में दिया हुआ है, परिश्रम का मतलब होता है मेहनत करके, परिश्रम का मतलब क्या होता है, मेहनत करके। और वित्तम उपार्जित वान माने धन कमाया, मेहनत करने के बाद उसने कुछ धन कमाया। दापयितुम माने दिलवाने के लिए, क्या दिलवाने के लिए, प्रवेश दिलवाने के लिए। तत्तनया माने वह पुत्र, निवसन माने रहते हुए, मतलब वह छात्रावास में क्या हो जाता है, रहने लगता है। और रहने रहते हुए तनुजस्य माने पुत्र की, तनुजस्य माने पुत्र की रुग्णताम आकर्ण माने बीमारी को सुनकर के, उसकी बीमारी को सुनकर के, परमर्थ कार्य माने परंतु धन की कमी के कारण, परंतु धन की कमी के कारण अर्थ, ठीक है ना, परमर्थ कार्य। और विहाय माने छोड़ करके, पदाति रेव माने पैदल ही, पैदल ही, तत्रैव माने वहां ही, ठीक, और प्रस्थिता माने गया, मतलब पैदल ही गया धन की कमी होने के कारण। अनुवाद देखें, अनुवाद में देख लीजिए, अनुवाद में क्या दिया हुआ है यहां पर, ठीक है, लिखा है कि किसी गरीब आदमी ने अत्यधिक मेहनत कर, किसी गरीब आदमी ने अत्यधिक मेहनत कर कुछ धन कमाया। उस धन से अपने पुत्र को एक महाविद्यालय में प्रवेश दिलवाने में सफल हुआ। वह पुत्र वही छात्रावास में रहते हुए अध्ययन में संलग्न हो गया। वह एक, एक, वह एक बार वह पिता पुत्र की बीमारी सुनकर के व्याकुल हो गया और पुत्र को देखने चल पड़ा, परंतु धन के अभाव के कारण दुखी वह बस को छोड़कर पैदल ही चल गया। पैदल ही चलने लगा कि अब धन है नहीं है तो दवा दारू दवा मेल भी लगेगा, तो फिर क्या करेंगे। इस फिर आगे देखें क्या होता है।
पदातिक्रमेण संचलन सायं समये अप्यसौ गंतव्याद दूरे आसीत्। निशांधकारे प्राश्रिते विजने प्रदेशे पदयात्रा न स्वभावः एवं विचार्य सः पार्श्वस्थिते ग्रामे रात्रि निवासं कर्तुं कश्चित् गृहस्थम उपागतः। करुणा परो ग्रही तस्मै आश्रयं प्रायच्छत। समझ में आया? अब यहां पर उन्होंने क्या कहा है, यहां पर क्या बात आई है, ध्यान से देखें। पदातिक्रमेण माने पैदल चलने के द्वारा, क्रम से चल रहा है ना, पदातिक्रमण लगातार पैदल चलने से, संचलन माने चलने से, सायं माने रात, शाम, समय अप्यसौ माने शाम का समय हो गया, शाम हो चली हो चली थी, गंतव्यात माने चलते हुए, दूरे माने दूर, आसित माने था, और जहां उसको जाना था वह दूर था, ठीक है ना। पैदल चलते समय उसको शाम हो गई थी और जहां तक पहुंचना था वहां क्या हो गया, वह वहां बहुत दूर था, और दूर तक पहुंचने के लिए उसको क्या करना पड़ा वो देख लीजिए। निशांधकारे, निशांधकारे माने रात का अंधकार, अंधकार में प्राश्रिते विजने अर्थात उसको क्या है, दिखाई नहीं दे रहा था। प्रदेशी पदयात्रा ना स्वभाव, बोले प्रदेश में पदयात्रा जाना ज्यादा ठीक नहीं है। तो एवं विचार, तो फिर उसने विचार किया, उसने विचार किया क्या, सह पार्श्व स्थित, पास में ही स्थित, उसने विचार किया कि पास में ही स्थित, ग्रामे माने गांव में, पास में स्थित गांव में रात्रि निवासम, रात्रि को क्या कर लिया जाए, बोले निवास रुक लिया जाए, कर्तुम बोले रात्रि निवास कर्तुम करने के लिए, कश्चित गृह गृह उस गांव में निवास करने के लिए किसी गृहस्थ उपागता मतलब किसी गृहस्थ व्यक्ति के पास में, घर के पास में पहुंचा, समीप में पहुंचा। करुणापरा और करुणापरायण ग्रही तस्मै आश्रय प्रयाच्छत, और उसने करुणा के साथ उसने उस ग्रह ग्रही ने, उस मालिक ने उसको आश्रय प्रायच्छत माने दिया, उसने आश्रय उसको दे दिया। और आश्रय देने के बाद, आश्रय देने के लिए जैसे ही वो गया, अब आश्रय तो मिल गया, तो जैसे मान के चलिए रेंट पे हम लोग आजकल लेते हैं ना, लॉज वगैरह ले लेते हैं, कहीं पर जाते हैं तो रेंट पर हम लोग एक दिन के लिए रात में रूम ले लेते हैं। लेकिन उसने भी यही विचार किया कि किसी इस गांव में पहुंचते हैं, गांव में जाकर के हम क्या करेंगे और उनसे पूछ लेंगे, किसी गृहस्थ के पास जाएंगे, घर के पास किसी के समीप में गया और उसने उनसे बातचीत की और मालिक से, तो उन्होंने क्या है उसको घर जाने की, घर में रुकने की वो दे दी। देखिएगा फिर इसमें हमारा दिया हुआ है, तो देखें फिर पदातिक्रमेण में तृतीय विभक्ति लगी हुई है। पदातिक्रमेण में क्या लगी हुई है, तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा है पदातिक्रमेण। संचलन सायं समये अप्यसु, देखो समये, समये प्लस अपि प्लस असौ, दिया हुआ है। तो यहां पर देखें आप, तो यहां सबसे पहले तो पूर्व रूप संधि होगी। पूर्व रूप संधि कैसे होगी, क्योंकि पीछे आपका ए और ओ लगा, अगर ए और ओ आता है तो पहले पद में और उसके बाद ह्रस्वाकार आता है तो अवग्रह में परिवर्तन कर लेते हैं। तो ये समय लिखा हुआ है, समय और अवग्रह का आ आ जाएगा और पी ऐसे जुड़ जाएगा, समय पी बन जाएगा। बिल्कुल ज्यों कहते हैं पूर्व रूप होता है ना, और अपि असौ दिया हुआ है, अपि असौ दिया हुआ है, समझ में आ गया यहां। अब यहां पर लग जाएगी आपकी यण संधि, यहां तो हो जाएगी आपकी पूर्व रूप एंगा पदांतः दति, ठीक है ना, पूर्व रूप संधि, यहां आपकी पूर्व रूप संधि हो जाएगी, ठीक, और यहां आ जाएगी आपकी यण संधि, यहां आपकी यण संधि आ जाएगी। अब यहां पर क्या हो जाएगा, समय और पा आपका आधा हो जाएगा, ई आपका बाहर आ जाएगा, असौ आ गया, असौ आया कि नहीं। अब यहां ई के स्थान पर आप करोगे यण, तो समय आधा पा और ई के स्थान पर आ जाएगा या प्लस असौ, असौ आ गया, आया कि नहीं। अब इसको क्या करेंगे, यहां जो दिया हुआ है समय, समय आधा पा और आधा या, आधा या, लेकिन असौ का आ इसमें मिल जाएगा तो पूरा हो जाएगा या, होगा कि नहीं, समये अभी असौ आ गया कि नहीं। अब यहां पर ध्यान से देखिएगा कि दो संधियों का पूर्व रूप और यण संधि का योग हुआ है, तो ऐसे आप लोगों को कभी-कभी पैराग्राफों में से अलग करना होगा। उसने अगर यहाँ पर ऐसे पैराग्राफ दे दिया और अंडरलाइन कर दिया कि रेखांकित पद में कह संधि, तो रेखांकित पद में कौन सी संधि होगी, तो आपको चुनाव करना होगा ना। नीचे आंसर दिए होंगे आपके, बहुविकल्पीय प्रश्नों में आ जाते हैं, क्योंकि आपके अपठित गद्यांश वगैरह तो निश्चित आते हैं, तो अपठित गद्यांशों में ऐसे तो बनते हैं। समेपि में कौन सी संधि है, तो पूर्व रूप संधि। समेप्य यसौ में कौन सी संधि है, तो पूर्व रूप प्लस यण संधि, ठीक। गंतव्यात, तो यहाँ ता लग जाएगा तो पंचमी विभक्ति है, है तो दा, तो दा ही रहेगा, क्योंकि इसकी वजह से दा की वजह से दा हो गया है यहाँ तो, लेकिन यहाँ है पंचमी विभक्ति गंतव्यात, ठीक। तो तबियत प्रत्यय लग जाएगा, गम धातु लग जाएगी, तबियत प्रत्यय है, और गंतव्य बनेगा, गंतव्य से गंतव्यात बन जाएगा पंचमी विभक्ति। आसित मतलब था, यहाँ लंग लकार, निशा प्लस अंधकारी तो निशांधकारी, निशा प्लस अंधकारी, निशा प्लस अंधकारी, तो निशा अंधकारी, यहाँ बड़ा आ आ जाएगा और यहाँ पर छोटा आ आ जाएगा, दोनों मिलेंगे बड़ा आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा। फिर इसके बाद जब यहां से आ निकल गया, यहां से बड़ा आ निकल गया, तो यहां निस बच जाएगा, निस, और ये जो आ बना हुआ है इसको बीच में लिख देंगे दोनों को, और यहां से आधा ना और धा और कार्य, ये आपका बना हुआ है, बना है कि नहीं। अब इसको जोड़ेंगे तो इसका बड़ा आ की मात्रा इसमें लगेगी, तो ये बनेगा आपका निशा निशांध कार्य, क्या बनेगा, निशांध कार्य बन जाएगा कि नहीं। तो यहां पर आपका बन जाएगा निशांध कार्य। आगे देखें, पूरा देखें तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन है, जैसे रामे वैसे ही निशांध कार्य, जैसे रामे वैसे ही निशांध कार्य। प्राश्रिते, प्रा उपसर्ग पूर्व श्री धातु से प्राश्रिते बना, प्राश्रिते प्राश्रिते प्राश्रितन्ते। विजने सप्तमी का एक वचन, प्रदेशे में सप्तमी का एक वचन, पदयात्रा न स्वभाव शुभ आवाह एवं विचार, विचार में यहां पर देखें भी उपसर्ग पूर्वक चर्य धातु से विचार्य बना हुआ है, ल्य प्रत्यय से। पार्श्व स्थिति, पार्श्व स्थिति में भी आपका सप्तमी का एक वचन, ग्रामे में भी सप्तमी का एक वचन, रात्रि निवासम में द्वितीय व्यक्ति, कर्तुम में क्री धातु तुमुन प्रत्यय कर्तुम बन जाएगा, कश्चित में कहा धन चित बराबर कश्चित बन जाएगा, गृहस्थम उपागता, और घर में क्या कर देता है, समीप में पहुंचता है, करुणा परो करुणा परहा बन जाएगा, ग्रही तस्मय लगा हुआ है, तह तम तैन तस्मय बन जाएगा, तस्मय आपका चतुर्थी विभक्ति, आश्रय प्रायच्छत प्राउपसर्ग पूर्वक यच्छ धातु से प्रायच्छत। शब्दार्थ को देखिएगा, शब्दार्थ में क्या दिया हुआ है ध्यान से देखिएगा। संचलन माने चलते हुए, गंतव्यात माने मंजिल से, निशांधकारे रात्रि के अंधकार में, प्राश्रिते माने फैले हुए, प्राश्रित माने फैले हुए, विजने माने एकांत में, और स्वभावह माने कल्याणकारी, विचार माने सोच करके। उसने देखा कि रात्रि में एकांत में इस फैले हुए अंधकार में और पैदल जाना ठीक नहीं है, तो उसने विचार कर लिया कि रात्रि में रुक लेते हैं। पार्श्व स्थित माने सामने स्थित, और कर्तुम माने करने के लिए, गृहस्थम उपागता माने गृहस्थ के पास गया, करुणा परो माने करुणा से युक्त, प्रायच्छत माने दिया, क्या दे दिया, उसको घर दिया रुकने के लिए।
देखिए जरा, क्रम से पैदल चलते हुए शाम के समय भी यह मंजिल से दूर था। क्रम से चलते हुए देखें, क्रम से पैदल चलते हुए शाम के समय भी यह मंजिल से दूर था। रात के अंधकार में पैदल एकांत प्रदेश में पद यात्रा कल्याणकारी नहीं है, ऐसा सोचकर वह सामने स्थित ग्राम में रात्रि निवास करने के लिए किसी गृहस्थ के पास गया। करुणा से युक्त गृहस्थ ने उसको आश्रय और शरण दिया। ठीक है ना। अब यहां पर उसको जैसे ही आश्रय मिल गया, आश्रय मिल गया तो फिर क्या, अब आगे देखें आगे क्या होता है। वैसे मैं आपको पाठ का सारांश तो बता चुका हूं, ठीक। ये क्लास हमारी यहीं तक रहेगी, बहुत जल्द मैं इसका आपका अगला भाग लेकर के आऊंगा। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिएगा। कहीं भी कोई भी समस्या हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर सूचित करें। आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं, आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका सीबीएसई हिंदी मीडियम हो, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम, आप चाहे आप यूपी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से हो, एमपी बोर्ड से हो, कहीं से भी हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को देता है hundred percent free education. Hundred percent free education का मतलब ही होता है निःशुल्क शिक्षा, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता, ध्यान रखिएगा। और क्वालिटी कंटेंट के साथ, मतलब उच्च गुणवत्ता के साथ योग्य शिक्षकों के द्वारा आपको यहां पर अध्यापन का कार्य दिया जा रहा है। समझ में आ रहा है ना आपको? तो बिल्कुल भी निश्चिंत भाव से पूरा सब्जेक्ट आपको पूर्ण सिलेबस के साथ यूट्यूब पर निःशुल्क प्राप्त हो रहा है। बस आपको करना क्या है, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी तो आपकी प्लेलिस्ट में आप जा पाओगे, ठीक। और और क्या, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि परीक्षा का समय चल रहा है तो नए नए वीडियो के लिए हम लोगों के लिए ध्यान रखिएगा और नई नई सूचनाएं भी आप लोगों के लिए दी जा रही हैं, तो आपको जल्दी से जल्दी बेल आइकन को दबाना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करना है, ठीक है ना। और, और क्या करना है, और अपने लोगों को शेयर करना है, सूचित करना है कि Magnet Brains के द्वारा आप लोगों के लिए क्या-क्या यहाँ पर सुविधाएं दी जा रही हैं, वो सारी चीजें आपको अवगत कराना है। क्यों? क्योंकि परीक्षा से पहले ही Magnet Brains के द्वारा एक और धमाका आप लोगों के लिए दिया गया है। क्या? देखिए कि आप लोगों के लिए बहुत सुंदर तरीके से कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के लिए हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी तैयार करवाए गए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने के लिए आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। तो उसके लिए आपको जाना कहाँ होगा, कैसे आपको पता चलेगा, वो मैं आपको बताता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ से प्राप्त हो जाएगी। और जैसे ही संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाए तो आप लोग उनसे सारी बात कर लेना कि नोट्स आप तक कैसे पहुंचेंगे, ठीक है ना। इसी के साथ जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।